तो उसे पता चलता है कि कौन देवता है और कौन देत्या है जो महिलाओं का अपमान करते हैं उनको जो है इस तरह से सरयाम जो है मेरा घर तोड़ा गया गंदी-गंदी गालिया मुझे दी गई कुछ मुर्खों के इकठे हो जाने से देश के टुकड़े नहीं हो सकते हमारी सारी पार्टी के लिए ही ये एक इतिहासिक जीत है और जाहिर सी बाते हम सब कार्यकरता बहुत ही जादा उत्साहित है बहुत इस चीज़ को लेकर धन्यवादी है पूरे महराष्ट्रा की जनता क पूरे मैं चीफने से किसको देखना चाहेंगे ये दो खैर अब हमारी जो पार्टी है उनका ये बनता है और हम लोग हम लोग तो खैर जो मैं हमेशा कहते हूं कि हमारी जो पार्टी है उनकी जो आइडियोलोजी है उस सब की एक से बढ़कर एक हमारे पास नेतित्तों के ल इतिहास गवाय और मेरे काफी रील भी वाइरल हो रहे है कि हम दैत्यों को और देवताओं को कैसे पहचानते हैं जो महिलाओं की इज़त उतारते हैं वो उसी रिक्ष्रेणी के होते हैं दैत्य ही होते हैं और जो महिलाओं को सम्मान देते हैं आज हमें अगर महिलाओं को 33% रेजरवेशन चाहें दिया हो, चाहें अनाज दिया हो, चाहें जाहें गैस किसलिंडरों तो उसे पता चलता है कि कौन देवता हैं और कौन डहत्या हैं, तो डहत्यों का वही हुआ जो होता है हमेशा उनकी हार हुई, और आप देख लीजे महाबारत में तो एकी क्लैन था भाई थे सब एकी परिवार था लेकिन फिर भी फरक कितना था जो महिलाओं का अपमान करते हैं उनको जो है इस तरह से सरयाम जो है मेरा घर तोड़ा गया गंदी गंदी गालिया मुझे दी गई तो मुझे लगता है कि कहीं न कही बुद्धी ब्रष्ट हो गई थी वो दिखी रात है कॉंग्रेस पर पीम ने सिर्फ परिबार और डड़ाने की राजनेती करने का अरोप लगा है कैसे देखे हैं उनको भी एक पब्लिक से काफी एक मजबूत जवाब मिला है कि किस तरह से ये देश जो है ये देश बड़े पतर बाजी होए तो इसे हमें साक्षा देखने को मिलता है कि एक हैं तो नेक है अगर बटेंगे तो कटेंगे आप देख सकते हैं कि किस तरह की सिचुएशन हमारे देश में ऐसे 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 एरियास भी है जहां पर जाना ही अलाओड नहीं है इवनिंग के बाद तो खैफ मैं लास्ट कोशें इस यह प्रियांका गांधी वाडरां के जीती हैं कि वाइटार से क्या कहना चाहेंगे तो ने जुन को शुप कामना है